नमस्कार साथियों, तो चलिए आज की इस क्लास में हम लोग बात करेंगे आपके जो भारत में विश्व धरोहर स्थल हैं, इनसे आप लोग देखते होंगे कि आपकी प्रारंभिक परीक्षा में भी क्वेश्चंस पूछे जाते रहते हैं और आपकी मुख्य परीक्षा में भी क्वेश्चंस आ जाते हैं। आप समझ रहे हैं? और भी आपके वनडे एग्जाम है जो, उनमें भी डायरेक्ट क्वेश्चंस वन लाइनर में भी पूछ लिए जाते हैं। तो अभी तक यानी कि आप देखिए 2021 फरवरी तक कितने हमारे देश में विश्व विरासत स्थल हैं, उन सब पर हम लोग एक सामान्य जानकारी रख लेते हैं। और याद रखिए, आपके स्टेट में कोई एग्जाम होता है तो आपके स्टेट में जो आपका विश्व धरोहर स्थल होगा वो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है। एक तरह से उसके बारे में आपको याद रखना होगा कि कब इसे विश्व धरोहर स्थलों में शामिल किया गया है, इसकी क्या खास खासियत है, समझ रहे हैं आप लोग। तो आप सभी जानते हैं कि हमारे देश में अभी करंट में यानी कि फरवरी 2021 में 28 राज्य आपको देखने को मिलेंगे और 8 केंद्र शासित प्रदेश देखने को मिलेंगे। ये देखिए ऊपर से आप देखेंगे लद्दाख और श्रीनगर यानी कि जम्मू कश्मीर। आप सभी लोग जानते हैं कि इसे पहले जम्मू कश्मीर हुआ करता था, इन दोनों को दो हिस्सों में बांट दिया गया। लद्दाख भी आपका केंद्र शासित प्रदेश है और जम्मू कश्मीर भी आपका केंद्र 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 शासित प्रदेश है, लेकिन इसमें अंतर है। आप लोग देखते हैं दिल्ली भी केंद्र शासित प्रदेश है, यहाँ आपकी विधानसभा भी होती है, तो इसी तरह जम्मू कश्मीर में भी आपकी विधानसभा देखने को मिलेगी। ठीक है, यहाँ आप देखिए अरुणाचल प्रदेश से लेकर गुजरात तक आप लोग देखते होंगे, नीचे आप जाते होंगे तो तमिलनाडु, केरल, इन सभी राज्यों के बारे में हम लोग कहाँ कौन सा है उन पर देखते हैं। यूनेस्को द्वारा सूचीबद्ध विशेष सांस्कृतिक या फिर भौतिक महत्व के कारण स्थलों को विश्व धरोहर स्थल के रूप में जाना जाता है और विश्व धरोहर स्थलों की सूची को विश्व धरोहर कार्यक्रम द्वारा तैयार किया जाता है और यूनेस्को की विश्व धरोहर समिति इस कार्यक्रम को प्रशासित किया जाता है। और याद रखिए, जो भी स्थल होते हैं उनकी सुरक्षा सुरक्षित रखना, कभी-कभी उन्हें अगर आर्थिक स्थिति, आर्थिक जो भी परिस्थिति की जरूरत है तो वो भी उपलब्ध कराना इसका काम होता है। यूनेस्को की विश्व भर में सांस्कृतिक और प्राकृतिक धरोहर, जिसे मानव के लिए उत्कृष्ट मूल माना जाता है, की पहचान, संरक्षण और सुरक्षा को प्रोत्साहन करने की कोशिश करता है। और यूनेस्को द्वारा वर्ष 1972 में अपनाई गई विश्व सांस्कृतिक और प्राकृतिक धरोहर के संरक्षण से संबंधित कन्वेंशन नामक एक अंतर्राष्ट्रीय संधि में यह शामिल है। भारत में अभी करंट की बात कर रहा हूँ तो आपको टोटल 38 विश्व धरोहर स्थल मिलेंगे। कितने? 38। लेकिन इसमें से आप देखेंगे 30 आपके सांस्कृतिक हैं और 7 आपके प्राकृतिक हैं और एक इसमें आपका मिश्रित है। ठीक है, इस, इस तरह से आप कुल मिलाकर आपके 38 हो जाते हैं। ठीक है, यहाँ वैसे आप लोग याद रखिए, हम लोग आपके महत्वपूर्ण संगठनों के बारे में विस्तार से तो बात कर चुके हैं, लेकिन फिर भी आप लोग देख लीजिएगा कि यूनेस्को आखिर है क्या, इसकी कब स्थापना हुई, इनसे भी आपके डायरेक्ट क्वेश्चंस कई बार पूछ लेता है। तो महत्वपूर्ण संगठनों के नाम से आपकी प्लेलिस्ट सूची बनी हुई है, वहां जाकर आप लोग देख सकते हैं। और यहाँ हम लोग यूनेस्को के बारे में बात कर लेते हैं। यूनेस्को यानी कि संयुक्त राष्ट्र शैक्षणिक, वैज्ञानिक एवं सांस्कृतिक संगठन संयुक्त राष्ट्र का एक भाग है। इसके अगर मुख्यालय की बात करें तो पेरिस, पेरिस फ्रांस में देखने को मिलेगा। और इसके गठन की अगर बात करें हम लोग की स्थापना कब हुई थी तो 16 नवंबर 1945 को, ठीक है। इसका काम क्या है? शिक्षा, प्रकृति या फिर समाज विज्ञान, संस्कृति और संचार के माध्यम से अंतर्राष्ट्रीय शांति को बढ़ावा देना। एक बात और हमेशा याद रखिए, ये जो भी रिपोर्ट जारी करती हैं उनके बारे में भी आप लोग याद रखा करिएगा, क्योंकि प्रीलिम्स में आपके कई बार क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं, ठीक है। इसीलिए तो कहता हूँ कि आप लोग पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देख लिया करिएगा। इससे क्या रहता है कि मालूम चल जाता है कम से कम कि कहाँ से कितने क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, ठीक है। इसके उद्देश्य क्या है तो आप सभी जानते हैं कि किस कोई संगठन बनाया जाता है, संस्था बनाई जाती है तो किसी उद्देश्य को लेकर बनाई जाती है ना। तो इसका उद्देश्य है कि शिक्षा एवं संस्कृति के अंतर्राष्ट्रीय सहयोग से शांति एवं सुरक्षा की स्थापना करना है, ताकि संयुक्त राष्ट्र के चार्टर में वर्णित न्याय, कानून का राज, मानवाधिकार एवं मौलिक स्वतंत्रता हेतु वैश्विक सहमति बन पाए। अब बात करते हैं हम लोग क्रम से एक एक करके इन सबको देखते हैं। भारत में जो सांस्कृतिक स्थल हैं 30, इनको सबसे पहले हम लोग देखते हैं, ठीक है। तो आगरा का किला आप सभी जानते हैं कि आगरा उत्तर प्रदेश में है, समझ रहे हैं आप लोग। और उत्तर प्रदेश की राजधानी आप लोग जानते हैं कि लखनऊ है, ठीक है। तो उन्नीस सौ तिरासी में इसे शामिल किया गया था। आगरे के किलो, किले को कब शामिल किया गया था विश्व धरोहर स्थलों में? उन्नीस सौ तिरासी में। ये आपका उत्तर प्रदेश की कोई भी एग्जाम होता है तो उसमें डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाता है और काफी महत्वपूर्ण टॉपिक है ये, ठीक है। तो यह सोलहवीं सदी में बना एक मुगल स्मारक है, यानी कि मुगलों के समय बनाया गया था लाल किला, और इसका निर्माण लाल बलुआ पत्थरों से किया गया है। इस किले में शाहजहां द्वारा निर्मित जहांगीर महल और खास महल भी मौजूद है। ये भी कई बार डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लेता है कि जहांगीर महल और खास महल कहाँ मौजूद है, तो याद रखिए आगरा के लाल किले में, ठीक है, आगरे के किले में लाल किला। अजंता की गुफाओं की बात करें तो इसे उन्नीस सौ तिरासी में शामिल किया गया था। इसे भी आपका आगरे के किले को भी उन्नीस सौ तिरासी में शामिल किया गया। अजंता की गुफाओं को भी उन्नीस सौ तिरासी में शामिल किया गया। इसके बारे में क्या है, इसकी अवस्थिति की बात करें तो ये आपको गुफाएं महाराष्ट्र में औरंगाबाद के पास, बघौरा नदी के पास, सरहदी सरहदी पर्वतमाला पश्चिमी घाट में रॉक कट गुफाओं की एक श्रृंखला के रूप में स्थित है। याद रखिए जो आपकी अजंता की गुफाएं ये महाराष्ट्र में देखने को मिलेगी, औरंगाबाद के पास, ठीक है। गुफाओं की संख्या की बात करें तो 29 है, यानी कि 29 है। ये सभी बौद्ध भगवान से संबंधित हैं। आप जानते हैं ना कि गौतम बुद्ध उन्हीं से संबंधित है। इनमें से आप देखें जिनमें 25 को विहार या फिर आवासीय गुफाओं के रूप में, जबकि 4 को चैत्य या फिर प्रार्थना हॉल के रूप में इस्तेमाल किया जाता था उस समय, ठीक है। गुफाओं की अगर विकास की बात करें, किस समय इन गुफाओं का विकास हुआ, तो ये 200 ईसा पूर्व से 650 ईस्वी के मध्य हुआ था। कहने का मतलब है कि 200 बीसी से 650 एडी के बीच हुआ था। ये आपकी कहानी हो गई अजंता की गुफाओं की, ठीक है। फिर है आपका नालंदा महा महाविहार का पुरातात्विक स्थल, इसे दो हज़ार स-, 2016 में शामिल किया गया था। इसे कब शामिल किया गया था? 2016 में किया गया था। और इसके बारे में क्या खास है, तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व में से तेरहवीं शताब्दी ईस्वी तक के एक मठ और शैक्षणिक संस्थान के संस्थान के अवशेष यहाँ देखने को मिलेंगे। इस महाविद्यालय महाविहार के पुरातन में स्तूप, मंदिर और विहार आवासीय तथा शैक्षिक भवन के साथ स्तूप, पत्थर और धातु पर मौजूद महत्वपूर्ण कलाकृतियां शामिल देखने को यहाँ देखने को मिलेंगी आप लोगों को। इसे भारतीय उपमहाद्वीप का सबसे प्राचीन विश्वविद्यालय भी माना जाता है। किसे? नालंदा विश्वविद्यालय को। आप जानते होंगे कि सबसे एक तरह से पुराना विश्वविद्यालय भी कहा जाता है। आप समझ रहे हैं, विश्वविद्यालय कहने का मतलब है कि विश्व में विद्यालय जो चर्चित हो, ठीक है। नालंदा विश्वविद्यालय ये बिहार में देखने को मिलेगा, ठीक है। फिर है आपका सांची का बौद्ध स्मारक, इसे उन्नीस सौ नवासी में शामिल किया गया था। यह वर्तमान में अस्तित्व में सबसे पुराना बौद्ध अभ्यारण्य है, जो बारहवीं शताब्दी तक भारत में एक प्रमुख बौद्ध केंद्र था। इसके स्तंभों, प्रसादों और मंदिरों और मठों का निर्माण अलग-अलग राज्यों द्वारा राज्य शासक जो भी रहे हैं, अधिकांश पहली और दूसरी शताब्दी ईसा पूर्व में देखने को आपको मिलेगा, ठीक है। ये कब मिलेगा? दूसरी, पहली और दूसरी शत-, शताब्दी ईसा पूर्व में आपको इसका निर्माण देखने को मिलेगा। तो सांची के बौद्ध स्मारक या सांची का स्तूप भी इसे ही कह देते हैं आप लोग। याद रखिए आपका मध्य प्रदेश में देखने को मिलेगा, एमपी में। आप लोग अगर एमपी के हैं तो आप लोग गए भी होंगे घूमने, ठीक है। फिर है आपका चंपानेर पावागढ़ पुरातत्व उद्यान, इसे कब शामिल किया गया? सन 2004 में। इस उद्यान में प्रागैतिहासिक काल में बनाई गई प्रारंभिक हिंदू राजधानी का एक पहाड़ी किला और 16वीं शताब्दी में निर्मित गुजरात राज्य की राजधानी के अवशेष देखने को मिलेंगे। और आप लोग याद रखिए चंपानेर पावागढ़ पुरातत्व उद्यान ये आपका गुजरात में देखने को मिलेगा।
इन अवशेषों में आठवीं से चौदहवीं शताब्दी के बीच के महल, धार्मिक इमारतें, आवासीय परिसर, कृषि आदि अवसंरचनाएं भी आपकी शामिल हैं। काली कालिका माता का मंदिर पावागढ़ पहाड़ी की चोटी पर स्थित एक महत्वपूर्ण तीर्थ स्थल माना जाता है, जहां पूरे वर्ष बड़ी संख्या में तीर्थयात्री भी आते रहते हैं। आप समझ रहे हैं, वैसे भी हम लोग देखते हैं कि इस तरह के जो भी टेम्पल होते हैं, जो भी मंदिर होते हैं, हम लोगों में बड़ी श्रद्धा होती है, हम लोग जाते रहते हैं, आप भी लोग भी गए होंगे। यह स्थल एकमात्र एकमात्र पूर्ण और अपरिवर्तित इस्लामिक पूर्व मुगल शहर भी है, ठीक है, याद रखिए। फिर आप देखेंगे ये Chhatrapati Shivaji Maharaj terminals, Victoria terminals के नाम से भी आप लोग जानते हैं। इसे कब शामिल किया गया है? इसे सन 2004 में। कब? सन 2004 में। और याद रखिए, बता दूं आपको कि ये महाराष्ट्र में आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। भारत में विक्टोरिया युगीन गौथिक वास्तुकला का विकास भारत की पारंपरिक वास्तुकला के साथ मिलकर हुआ है और यह इमारत ब्रिटिश वास्तुकार एफ डब्ल्यू स्टीवंस वंश द्वारा डिजाइन की गई थी और विक्टोरियन गौथिक शैली में बनी यह इमारत बॉम्बे की पहचान भी है। मध्ययुगीन इतालवी मॉडलों पर आधारित एक उच्च विक्टोरियन गौथिक डिजाइन के अनुसार इस टर्मिनल का निर्माण कार्य वर्ष 1878 में शुरू किया गया था, जो दस वर्षों में बनकर तैयार भी हो गया था। इस वास्तुकला के तहत बनी इमारतों के गुम्बद, बुर्ज, नुकीले मेहराब आदि पारंपरिक भारतीय महल वास्तुकला से मिलते जुलते हैं, तो इसके बारे में भी आप लोग याद रखिए। अगला है आपका गोवा के चर्च और मठ। मुझे लगता है कि गोवा जाना आप लोगों को जाना चाहिए, समझ रहे हैं, किसी को रोक भी नहीं सकते, तो आप लोगों को भी मैं भी सोचता हूं कि आप लोग भी जाएं, ठीक है। इसे 1986 में शामिल किया गया था। कब? इसे आपका 1986 में शामिल किया गया था, ठीक है। ये गोवा में है। गोवा की चर्च और मठ विशेष रूप से बेसिलिका ऑफ बॉम जीसस ईसाई एशिया में ईसाई धर्म प्रचारक के प्रारंभ का संकेत देते हैं और बेसिलिका ऑफ बॉम जीसस में सेंट फ्रांसिस जेवियर की पवित्र कब्र भी आपको देखने को मिलेगी। इन स्मारकों को एशिया के प्रमुख हिस्सों में मैनुअलिन और मैनर और बारोक कला के प्रसार के लिए भी जाना जाता है, ठीक है। फिर है आपका एलिफेंटा की गुफाएं। एलिफेंटा की गुफाएं इसे कब आपका विश्व विरासत शहरों की सूची में, विश्व विरासत स्थलों में जोड़ा गया? तो याद रखिए 1987 में। कब? 1987 में। एले, एलिफेंटी एलिफेंटा की गुफाएं कहाँ देखने को मिलेगी? ये भी आपकी महाराष्ट्र में है, ठीक है।
एलिफेंटा की को धारापुरी के पुराने नाम से भी जाना जाता है, जो कोंकणी मौर्यों की द्वीपीय राजधानी थी। एलिफेंटा द्वीप महाराष्ट्र राज्य के मुंबई में गेटवे गेटवे ऑफ इंडिया से 10 किलोमीटर की दूरी पर आपको देखने को मिलेगी। इन गुफाओं में शैव पंथ से जुड़ी शिल्पकला का संग्रह भी देखने को मिलेगा। इन गुफाओं का निर्माण पांचवी और सातवीं शताब्दी ईस्वी के मध्य देखने को मिलेगा या मध्य हुआ था, ठीक है। फिर है आपका अजंता की और एलोरा की गुफाएं, ठीक है, एक तरह से ये वही है, ठीक है, अजंता और एलोरा ये यही है। देखिए अजंता और एलोरा की गुफाएं आपकी महाराष्ट्र में ही देखने को मिलेगा। और पहले भी बात कर चुका हूं कि अजंता की गुफाओं को उन्नीस सौ तिरासी में ही विश्व विरासत स्थलों की सूची में जोड़ा गया था, ये भी महाराष्ट्र में ही है, ठीक है। फिर आता है आपका फतेहपुर सीकरी। ये कहाँ है फतेहपुर सीकरी? आप सभी लोग जानते होंगे कि ये आपका उत्तर प्रदेश में है, ठीक है। इसे उन्नीस सौ छियासी में शामिल किया गया था। इसका निर्माण सम्राट अकबर द्वारा सोलहवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में कराया गया था और फतेहपुर सीकरी छोटी अवधि के लिए मुगल साम्राज्य की राजधानी भी बना था। आप सभी लोग जानते होंगे, इतिहास पढ़ता होगा आप लोगों ने, तो मुगल साम्राज्य का एक सम्राट हुआ करता था अकबर, काफी महान चर्चित भी रहा है, ठीक है। तो इसी के द्वारा इसका निर्माण करवाया गया था। इसमें भारत के सबसे बड़े मस्जिदों में से एक जामा मस्जिद सहित कई अन्य स्मारक भी आपको देखने को मिलेंगे यहाँ, ठीक है। तो याद रखिए उत्तर प्रदेश में है और उन्नीस सौ छियासी में इन्हें शामिल किया गया था। फिर है आपका ग्रेट लिविंग चोल मंदिर, इसे उन्नीस सौ सत्तासी में शामिल किया गया था। कब? उन्नीस सौ सत्तासी में शामिल किया गया था। कुछ मंदिरों को आप देखेंगे कि दो हज़ार चार में भी शामिल किया गया था, ठीक है। तो एक कहाँ है? तो एक आपको देखने को मिलेगा कहाँ? तमिलनाडु में। नीचे की बात कर रहा हूं, दक्षिण भारत की, ठीक है। चोल साम्राज्य के राजाओं द्वारा निर्मित एक मंदिर वास्तुकला, मूर्तिकला और पेंटिंग और कांस्य ढलाई में चोलों की सटीकता तथा पूर्णता को प्रकट करते हैं। यह मंदिर ग्यारहवीं और बारहवीं बारहवीं शताब्दी में निर्मित तीन मंदिरों का समूह है। तंजावुर में आप देखेंगे बृहदेश्वर मंदिर और गंगाई कोंड कोंड चुल चुलिस्वरम में बृहदेश्वर मंदिर देखने को मिलेगा। दरासुरम में एरा एरावतेश्वर मंदिर आपको देखने को मिलेगा। इन मंदिरों को भी याद रखिए, कई बार पूछ लेता है। राजेंद्र प्रथम द्वारा निर्मित गंगाई कोंड चोलीस्वरम के मंदिर और रामराजा द्वारा निर्मित एरावतेश्वर मंदिर के विमान क्रमशः तिरपन मीटर और चौबीस मीटर ऊंचे हैं, आप समझ सकते हैं, ठीक है। फिर है आपका बृहदेश्वर और ऐरावतेश्वर मंदिर, ये वही है ऊपर आप लोगों ने जो देखे हैं। देखिए इनका चित्र भी दिखाई दे रहा है, यही है।
फिर है आपका हम्पी में स्मारकों का समूह, इसे कब शामिल किया गया? इसे 1986 में शामिल किया गया। कब? 1986 में। और ये कहाँ देखने को मिलेगा? कर्नाटक में देखने को मिलेगा, ठीक है। यह स्थल विजयनगर राज्य की अंतिम राजधानी थी और विजयनगर के शासकों द्वारा हम्पी के मंदिर और महल को 14वीं और 16वीं शताब्दी के मध्य बनवाया गया था। हम्पी के मंदिरों को उनकी बड़ी विमाओं और पुष्प अलंकरण, स्पष्ट नक्काशी, विशाल खंभों और भव्य मंडपों एवं मूर्तिकला तथा पारंपरिक चित्र निरूपण के लिए जाना जाता है, जिसमें आप देखेंगे रामायण और महाभारत के महाभारत के विषय भी शामिल किए गए हैं। आप समझ सकते हैं कि एक तरह से आप कहिए कि जब सीता को लेने श्रीलंका जा रहे थे भगवान, तो उस समय आप देख सकते हैं कि रामायण से इनका लेना देना रहा होगा। आप लोग समझ रहे हैं? देखिए दिखाई भी दे रहा है आपको, ठीक है। बात करते हैं आगे है महाबलीपुरम में स्मारक समूह, ये उन्नीस सौ चौरासी में शामिल किया गया था। इस डेट को भी आप लोगों को याद रखना चाहिए। कब? उन्नीस सौ चौरासी में। और कहाँ देखने को मिलेंगे? ये तमिलनाडु में है, ठीक है। पल्लव राजाओं द्वारा स्मारकों के इस समूह की स्थापना बंगाल की खाड़ी के कोरोमंडल तट पर सातवीं और आठ आठवीं शताब्दी में की गई थी। इन मंदिरों का निर्माण मुख्य रूप से चट्टानों को तराश कर किया गया, जिनमें गुफाओं गुफा मंदिरों की श्रृंखला में अर्जुन की तपस्या या फिर गंगा का अवतरण और सौर मंदिर अधिक लोकप्रिय देखने को मिलेगा। सौर मंदिर अधिक लोक देखने को मिलेगा। इन स्मारकों में पांच रथ, एकाश मंदिर, सात मंदिरों के अवशेष भी शामिल हैं और इसी कारण इस शहर को सप्त पैगोडा के नाम से आप लोग पैगोडा के नाम से जानते हैं, सप्त पैगोडा के, ठीक है, याद रखिए। फिर है आपका पट्टदकल समूह के स्मारक, पट्टदकल समूह के स्मारक, इन्हें कब शामिल किया गया था? उन्नीस सौ सतासी में। और ये कहाँ देखने को मिलेंगे आप लोगों को? एक कर्नाटक में देखने को मिलेंगे, ठीक है। कर्नाटक में पट्टदकल सातवीं और आठवीं शताब्दी के दौरान बादामी के चालुक्य राजवंश द्वारा बनवाए गए बेसर शैली के मंदिरों के लिए प्रसिद्ध है। और कई बार पूछ लेता है कि किस किस समय बनवाए गए हैं, किस राजवंश ने बनवाए थे, ठीक है। यहाँ निर्मित दसवीं दस प्रमुख मंदिरों में नौ शिव मंदिर और एक जैन मंदिर है, जिसमें आप देखेंगे विरूपाक्ष का मंदिर सर्वाधिक प्रसिद्ध भी है। यह मंदिर रानी लोक महादेवी द्वारा अपने पति की कांची के पल्लवों पर विजय के उपलक्ष्य में बनाया गया था। आप सभी लोग जानते हैं कि जब ये लोग जीतते थे शासक, तो इन एक खुशी में मंदिर मंद, मंदिरों का निर्माण करवाया करते थे, किलों का निर्माण करवाया करते थे, समझ रहे हैं। फिर ये आपका राजस्थान के पर्वतीय किले, राजस्थान के पर्वतीय किले, ये आप जान ही रहे हैं कि राजस्थान में होंगे। इन्हें सन 2013 में शामिल किया गया था, ठीक है। इस विरा, इस विरासत स्थल में राजस्थान के चित्तौड़गढ़, कुंभलगढ़, सवाई माधोपुर, जैसलमेर, जयपुर और झालावाड़ में स्थित छह राष्ट्रीय किले शामिल हैं। इस भूमि पर किलों की शान उपस्थिति आठवीं और अठारहवीं, आठवीं से लेकर अठारहवीं शताब्दी तक के राजपूत शासन की जीवन शैली और प्रकृति को दर्शाती है। और आप सभी लोग भी जानते हैं कि राजस्थान में काफ़ी राजपूत वंश हुए हैं, ठीक है। यह किलेबंदी शहरी केंद्रों, महलों और व्यापारिक केंद्रों और मंदिरों के चारों तरफ है, जहां कला और संस्कृति के विभिन्न रूपों का विकास भी हुआ है। फिर आप देखेंगे ऐतिहासिक शहर अहमदाबाद, इसे कब शामिल किया गया था? सन 2017 में। ये आपका गुजरात में देखने को मिलेगा। आप जानते हैं कि आपके प्रधानमंत्री साहब, गृह मंत्री साहब गुजरात से ही आते हैं, ठीक है। सो इसे कब शामिल किया गया? सन 2017 में, इसको भी याद रखिए। सुल्तान अहमद शाह ने साबरमती नदी के पूर्वी तट अहमदाबाद शहर की स्थापना 15वीं शताब्दी में करवाई थी। यह शहर सदियों तक गुजरात राज्य की राजधानी के रूप में भी था। यह शहर विविध धर्मों के सामंजस्यपूर्ण अस्तित्व का प्रमाण भी है और यहाँ की स्थापत्य विरासत में भद्द का दुर्ग, पुराने शहरों की दीवारें और द्वार तथा कई मस्जिदों, मकबरों के अलावा हिंदू एवं जैन जैन मंदिर भी आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। इसके बारे में भी आप लोग याद रखिए। फिर है आपका हुमायूं का मकबरा, ये दिल्ली में देखने को मिलेगा। इसे कब विश्व विरासत स्थलों की सूची में जोड़ा गया था? तो याद रखिए उन्नीस सौ तिरानवे में। कब? उन्नीस सौ तिरानवे में। और ये कहाँ है? दिल्ली में। वर्ष 1570 में निर्मित इस मकबरे, मकबरे का लंबे समय से सांस्कृतिक महत्व भी रहा है, क्योंकि यह भारत में निर्मित पहला उद्यान मकबरा था। यह मकबरा ताजमहल सहित कई अन्य वास्तुशिल्प नवाचारों के लिए प्रेरणा स्रोत भी है। आप लोग घूमने जाते होंगे तो देखने भी जाते होंगे, ठीक है। फिर है आपका जयपुर शहर राजस्थान, इसे कब शामिल किया गया था? सन 2019 में, सन 2019 में। और आप लोग जानते हैं कि राजस्थान में है। जयपुर नगर चारदीवारी बालानगर की स्थापना वर्ष 1727 में सवाई जयसिंह द्वितीय द्वारा की गई थी इस शहर की स्थापना। और जयपुर नगर को वैदिक वास्तुकला के विकास में व्याख्यायित स्टूडियो, स्टूडियो योजना के अनुसार बसाया गया था। नगर की सड़कों की ओर उपनिवेश काल से ही व्यवसाय की सुविधा, सुविधा है और ये सड़कें बड़े चौराहों जिन्हें चौपड़ कहा जाता है पर एक दूसरे से मिलती हैं। नगर की योजना में प्राचीन हिंदू, मुगल और पश्चिमी देशों के तत्वों का प्रयोग भी किया गया है। एक बात और आप लोगों को बताऊं, ये न मत समझिए कि आज ही हम लोग बेहतर सड़क बना रहे हैं। आप लोग हड़प्पा सभ्यता में भी चले जाइए, आप लोग किस तरह की मकान बनाए जाते थे, किस तरह की नाली व्यवस्था की जाती थी, किस तरह की सड़कें बनाई जाती थी। हमसे एक तरह से आप कहिए उस समय अच्छे इंजीनियर थे, समझ रहे हैं आप लोग।
फिर है आपका खजुराहो के समूह के स्मारक, इन्हें 1986 में शामिल किया गया था। और आप सभी लोग जानते हैं कि ये खजुराहो कहाँ है, एमपी में। और mppsc में कई बार क्वेश्चन आपका पूछा जा चुका है, तो याद रखना चाहिए आप लोगों को। तो इसे कब शामिल किया गया? 1986, 1986 मध्य प्रदेश में है, एमपी में। चंदेल राजवंश द्वारा 10वीं और 11वीं शताब्दी में निर्मित ये मंदिर समूह स्थापत्य कला और मूर्ति कला का अनुपम उदाहरण प्रस्तुत करते हैं। और नागर शैली में बने यहाँ के मंदिरों की संख्या अब केवल 20 ही रह गई है, जिनमें कंदरिया महादेव का मंदिर विशेष रूप से प्रसिद्ध भी है। और याद रखिए नागर शैली में बनवाए गए हैं, ठीक है, ये भी आप लोगों को याद रखना चाहिए। यहाँ के मंदिर दो धर्मों जैन और हिंदू धर्म से संबंधित हैं। ये भी कई बार क्वेश्चन पूछ लेता है कि खजुराहो के मंदिर किससे संबंधित हैं, तो जैन धर्म से और हिंदू धर्म से संबंधित है, ठीक है। फिर है, फिर है आपका महाबोधि मंदिर परिसर, ये बोधगया में देखने को मिलेगा और इसे सन 2002 में शामिल किया गया था। कब? सन 2002 में शामिल किया गया था। बिहार, आप समझ रहे हैं बोधगया कहाँ है? बिहार में। इस परिसर के पहले मंदिर का निर्माण सम्राट अशोक द्वारा तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व में कराया गया था। मौर्य सम्राट था ना अशोक, उसी के द्वारा। वर्तमान मंदिर अनुमानतः पांचवी और छठवीं शताब्दी में निर्मित माना जाता है और यह सबसे प्राचीन बौद्ध मंदिरों में से एक है जो पूरी तरह से ईंटों से बना हुआ है। महाबोधि मंदिर परिसर भगवान बुद्ध के जीवन से संबंधित चार पवित्र स्थलों में से एक है और आप सभी को मालूम होगा कि अशोक बौद्ध धर्म से जुड़ा हुआ था, ठीक है, तो इसे भी आप लोगों को याद रखना चाहिए। फिर है आपकी भारत की पर्वतीय Railway, इन्हें 1999, सन 2005 और 2008 में शामिल किया गया। आप समझ सकते हैं कुछ को 1999 में, कुछ को 2000 एक तरह से आप कहिए 2005 में, 2008 में, ठीक है। दार्जिलिंग आप लोग सुनते रहते हैं, नीलगिरी सुनते रहते हैं, शिमला सुनते रहते हैं। आप सभी को मालूम होगा कि दार्जिलिंग आपका पश्चिम बंगाल में देखने को मिलेगा, नीलगिरी आपकी तमिलनाडु, शिमला आपका हिमाचल प्रदेश, ठीक है, इन्हें क्रमशः आप देख सकते हैं। भारत में पर्वतीय Railway की तीन Railway विश्व विरासत स्थलों की सूची में शामिल हैं। दार्जिलिंग पर्वतीय Railway, यह Railway पहाड़ी यात्री Railway का सबसे उत्कृष्ट उदाहरण माना जाता है। इसे वर्ष 1881 में शुरू किया गया था, अंग्रेजों के समय की बात कर रहा हूँ। यह एक अत्यंत खूबसूरत पहाड़ी क्षेत्र में एक प्रभावी रेल लिंक स्थापित करने में आने वाली समस्या का निराकरण करने का एक साहसिक इंजीनियरिंग प्रयास है। दूसरे आपके नीलगिरी पर्वतीय Railway, यह लाइनें 1891 में शुरू की गई थी। ये भी आप देख सकते हैं कि अंग्रेजों के समय ही हुई है और 1908 तक पूरी हुई। और यह तमिलनाडु से आप देखेंगे 40 किलोमीटर लंबी metre gauge single railway track है, ठीक है। दूसरी आपका कालका शिमला Railway, यह एक छियानवे दशमलव छः किलोमीटर लंबा single track working railway link है, जिसे शिमला को जोड़ने के लिए 19वीं शताब्दी के मध्य में बनाया गया था। आप लोग देख भी सकते हैं, ठीक है।
फिर आपकी कुतुब मीनार और इसके अन्य स्मारक, ये सभी आपको नई दिल्ली में देखने को मिलेंगे। और याद रखिए इसे उन्नीस सौ तिरानवे में शामिल किया गया था। कब? उन्नीस सौ तिरानवे में। कुतुब मीनार का निर्माण आप सभी लोगों को मालूम होगा कि कुतुबुद्दीन ऐबक के समय में प्रारंभ हुआ और ये सभी इल्तुतमिश के समय में पूरा हुआ था इसका निर्माण, ठीक है। इसकी ऊंचाई की अगर हम बात करें तो बहत्तर दशमलव पाँच मीटर और आधार का व्यास क्रमशः आपको चौदह दशमलव बत्तीस मीटर और दो दशमलव पचहत्तर मीटर देखने को मिलेगा। यहाँ से आप देखेंगे प्राप्त स्मारकों में प्रमुख है अली दरवाजा, चंद्रगुप्त विक्रमादित्य द्वितीय का लोहे स्तंभ और आप देखेंगे कुब्बतुल इस्लाम मस्जिद यहाँ आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। इन सब के बारे में भी आप लोग याद रखिए, ये नई दिल्ली में देखने को मिलेगी, ठीक है। फिर आपकी रानी की बाव, ये पाटन, इसे सन 2014 में शामिल किया गया था। कब? सन 2014 में। ये आपको गुजरात में देखने को मिलेगी, ठीक है। इस बावड़ी का निर्माण गुजरात के सोलंकी राजा भीमदेव प्रथम की स्मृति में उनकी पत्नी रानी उदय उदयामती ने वर्ष 1050 में सरस्वती नदी के किनारे बनवाया था। सीढ़ीदार कुएं भारतीय उपमहाद्वीप में भूमिगत जल स्रोत एवं संग्रहण प्रणालियों का विशेष तरीका रहे हैं। इन्हें 3000 ईसा पूर्व बनाया जाता रहा है, 3000 ईसा पूर्व से यानी कि बीसी से बनाया जाता रहा है, ठीक है। इस परिसर की तकनीक और बारीकियों तथा अनुपातों की अत्यंत सुंदर कला क्षमता को प्रदर्शित करते हुए इसमें मा-, मारू गुर्जर स्थापत्य श्रेणी का उपयोग भी किया गया है, तो इनको भी आप लोगों को याद रखना है, ठीक है। फिर है आपका लाल किला, यहाँ तो मुझे लगता है कि आप लोग जाते ही रहते होंगे, ठीक है। तो लाल किला कहाँ है? दिल्ली में, ठीक है। इसे सन 2007 में शामिल किया गया था आपका विश्व विरासत स्थलों की सूची में। ये किसने बनवाए थे? मुगल सम्राट शाहजहां, शाहजहां द्वारा लाल किले का निर्माण 1648 में करवाया गया था। इसका नाम लालू, लाल बलुआ पत्थर की विशाल दीवार के दीवारों के नाम पर लाल किला कह दिया जाता है, ठीक है। संपूर्ण लाल किला परिसर में इस्लाम शाह सूरी द्वारा वर्ष 1546 में निर्मित सलीमगढ़ किला भी आपका देखने को मिलेगा। और लाल किला मुगल वास्तुशिल्प नवाचार और शिल्प कौशल का पूर्ण प्रतिबिंब प्रस्तुत भी करता है, तो इसके बारे में भी आप लोगों को याद रखना चाहिए, ठीक है। फिर है आपका भीम, भीमबेटका के शैल आवास, ये, ये भी आपको मध्य प्रदेश में देखने को मिलेगी और आप सभी को मालूम होगा कि इन्हें भी सन 2003 में शामिल किया गया था, ठीक है। इन आवासों की खोज वर्ष 1975 में विष्णु श्रीधर वाकनकर ने की थी। इस नाम को भी याद रखना है, 1975 में इनके द्वारा की गई थी। यह स्थल मध्य प्रदेश के रायसेन जिले में अब्दुल्लागंज के समीप रातापानी वन्यजीव अभ्यारण्य में स्थित है और यहाँ प्राप्त 700 से अधिक शैलाश्रयों में से 400 शैलाश्रय चित्रों द्वारा सज्जित, सज्जित ही यानी कि सजे हुए हैं, ठीक है, याद रखिए।
फिर आप देखेंगे सूर्य मंदिर कोणार्क, ये कहाँ देखने को मिलेगा आपको? सूर्य मंदिर आप सभी लोगों को मालूम होगा कि ये उड़ीसा में है, ठीक है। इसे उन्नीस सौ चौरासी में शामिल किया गया था। बंगाल की खाड़ी के तट पर स्थित कोणार्क सूर्य मंदिर भगवान सूर्य के रथ का एक विशाल प्रतिरूप भी है। यह मंदिर उड़ीसा के पुरी जिले में आपको देखने को मिलेगा। रथ के चौबीस पहियों को प्रतीकात्मक डिजाइनों से सजाया गया है और सात घोड़ों द्वारा इस रथ को खींचते हुए दर्शाया गया है। और कोणार्क सूर्य मंदिर का निर्माण तेरहवीं शताब्दी में गंग वंश के शासक नरसिंह देव प्रथम ने कराया था। तो इनके बारे में भी आप लोग याद रखिए, आप लोगों को दिख भी रहा होगा, ठीक है। फिर है आपका ताजमहल आगरा, इसे कब शामिल किया गया है? इसे आपका उन्नीस सौ तिरासी में शामिल किया गया था, उन्नीस सौ तिरासी में। ये कहाँ देखने को मिलेगा आपको? उत्तर प्रदेश में। ताजमहल आगरा मुगल सम्राट शाहजहां द्वारा अपनी पत्नी मुमताज महल की याद में बनवाया गया था। और सफेद संगमरमर का एक मकबरा यह यमुना नदी के किनारे पर देखने को मिलेगी, मिलेगा। और आप लोग भी, आप लोगों ने भी देखा होगा कि आप लोग भी इस तरह के वादे करते रहते हैं कि हम ताजमहल बनवा देंगे। अब जो भी बनवाना हो बनवाते रहिएगा। ताजमहल का निर्माण वर्ष सोलह सौ इकतीस से वर्ष सोलह सौ अड़तालीस तक, यानी कि सत्रह वर्षों की अवधि में पूरा हुआ था। यह अपने अद्वितीय बनावट और स्वरूप के लिए प्रसिद्ध भी रहा है। एक बड़ी दिलचस्प कहा, कहावत है और इस तरह की किताब आप लोग इतिहास में पढ़ा भी होगा कि जब मुमताज महल की डेथ हो रही थी, अंतिम साँसें चल रही थी, उस समय युद्ध चल रहा था एक तरफ, तो एक तरह से शाहजहां सब कुछ छोड़ के आ चुका था। उनकी कहानी थोड़ी अलग भी कहा कही जाती है, शायद आज आपको इस तरह की देखने को ना मिले। अगर आपके साथ इस तरह की है कहानी बनी हुई है तो अच्छी बात है, ठीक है। ये अपने अद्वितीय बनावट और स्वरूप के लिए प्रसिद्ध भी है, ठीक है। और इसीलिए आप लोग देखते होंगे कि आजकल गिफ्ट में ये काफ़ी आता जाता रहता है कि अगर चलिए बनवा के नहीं दे सकता हूँ तो कम से कम कागज़ का या किसी कांच का ही खरीद के दे दिया जाए। फिर आप देखेंगे यहाँ आगे है आपका ली कार कार्बूजियर का वास्तुकला कार्य, ये चंडीगढ़ में देखने को मिलेगा। और याद रखिए आपको दो हज़ार सोलह में शामिल किया गया था ना। इस वास्तुकला के जन्मदाता एक प्रसिद्ध Swiss French architect Le Corbusier थे, इन्हीं के नाम पर इसका नाम भी रख दिया है। और इस वास्तुकला की धरोहर में सात देशों में फैले सत्रह स्थल शामिल हैं, जिनमें आधुनिक स्थापत्य शैली की अभिव्यक्ति को देखा जाता है। इस स्थापत्य कला द्वारा भीड़ भरे शहरों में लोगों को बेहतर आवासीय सुविधा प्रदान करने के लिए इमारतों में अपार्टमेंट और मॉड्यूलर डिजाइन की शुरुआत की गई थी। ली कार्बूजियर ने चंडीगढ़ में कॉम्प्लेक्स के अलावा गवर्नमेंट म्यूजियम एवं art gallery, Chandigarh architecture college का भी डिजाइन तैयार किया था। इनको भी आप लोग याद रखिए, ठीक है।
फिर जंतर मंतर जयपुर, इसे आप जानते हैं कि राजस्थान में है, और याद रखिए इसे 2010 में शामिल किया गया था। कब? 2010 में। जंतर मंतर को 18वीं शताब्दी की शुरुआत में खगोलीय स्थितियों के अवलोकन के लिए बनाया गया था। सटीक अवलोकन करने के लिए इस साइट में 20 मुख्य उपकरणों का एक सेट स्थापित किया गया था और यह भारतीयों द्वारा मुगल काल में पुनर्जीवित खगोलीय कौशल और ज्ञान की अभिव्यक्ति को दर्शाता है। ठीक है, तो इसे भी आप लोग याद रखिए। आगे क्या है आपका? विक्टोरियन गॉथिक एवं आर्ट डेको इंसेवल्स मुंबई, इसे कब शामिल किया गया? 2018 में, और कहाँ है? महाराष्ट्र में। इस साइट में 19वीं शताब्दी का विक्टोरियन संरचनाओं का संग्रह अर्थात विक्टोरियन गॉथिक पुनर्जागरण के भवन एवं समुद्री तट के साथ 20वीं सदी के आर्ट डेको भवन शामिल हैं। ये दोनों शैलियों शैलियां भारतीय वास्तुकला वास्तु तत्वों में से मेल खाती हैं। उदाहरण के लिए विक्टोरियन नियो गॉथिक शैलियों में डिजाइन की गई इमारतें और बालक बालकनियों और बरामदों में से संपन्न है। इस प्रकार इंडो डिको का उपयोग आर्ट डेको में भारतीय तत्वों के जोड़ने के बाद उभरी शैली का वर्णन करने के लिए किया जाता है। तो इसे भी आप लोग याद रखिए। तो ये तो थे आपके सांस्कृतिक जो भी स्थल हैं आपके, समझ रहे हैं, विश्व विरासत स्थलों में आपके जो भी सांस्कृतिक स्थल हैं उनको हम लोगों ने देख लिया। अब बात करते हैं हम लोग भारत में जो प्राकृतिक स्थल हैं आपके साथ, इनको भी आप लोग देख लीजिए। पहला है आपका ग्रेट हिमालय हिमालयन नेशनल पार्क संरक्षण क्षेत्र, इसे कब शामिल किया गया था? सन 2014 में। ये आपका हिमाचल प्रदेश में देखने को मिलेगा। हिमाचल प्रदेश राज्य में हिमालय के पहाड़ों के पश्चिमी भाग में स्थित यह पार्क अपनी उच्च अल्पाइन चोटियों, अल्पाइन घास के मैदानों और नदी के साथ स्थित जंगलों के लिए जाना जाता है। यह क्षेत्र कई नदियों सहित उनके जल ग्रहण के क्षेत्र के साथ साथ ग्लेशियर से भी घिरा हुआ है। यह, यह जैव विविधता की दृष्टि से एक हॉट स्पॉट क्षेत्र है, जिसमें आप देखेंगे 25 प्रकार के जंगल एवं कई प्रकार के वन्यजीव पाए जाते हैं। इनमें से कई संकटग्रस्त स्थिति में भी हैं। ठीक है, तो इसके बारे में आप लोग याद रखिए। आप लोग देखते होंगे, आप लोग भी शिमला जाते रहते होंगे, हिमाचल प्रदेश जाते रहते होंगे। ठीक है, दूसरा है आपका काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान, इसे आपका 1985 में शामिल किया गया था। कब? 1985 में शामिल किया गया था। और ये है कहाँ? असम में। ठीक है, फिर आपका केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान, इसे आप लोग याद रखिए 1985 में शामिल किया गया था। इसे भी आपका 1985 में शामिल किया गया था। इसके बारे में क्या याद रखना होगा आपको?
काजीरंगा के बारे में एक तो यही बात याद रखिए आप लोग, इसे जिसे 1985 में शामिल किया गया था और ये असम में देखने को मिलेगा। तो ये काजी राष्ट्रीय उद्यान आपका असम में देखने को मिलेगा। और याद रखिए यहाँ आपकी भारतीय गैंडे, एक सींग वाले गैंडे के लिए काफ़ी प्रसिद्ध भी है और इसे 2006 में आपका टाइगर रिजर्व घोषित किया गया था, ये भी आप लोग याद रख सकते हैं। और 1985 में काजीरंगा वन को यूनेस्को की विश्व विरासत स्थलों में शामिल किया गया था। यही कहानी है इसकी, ठीक है। और फिर आपका केवला केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान, इसे भी आपका 1985 में शामिल किया गया था और यह राजस्थान राज्य में स्थित एक वेटलैंड है जिसका उपयोग 19वीं शताब्दी के अंत तक बतख शूटिंग रिजर्व के रूप में किया जाता रहा है। हालांकि जल्द ही इसमें शिकार को प्रतिबंधित कर दिया गया और वर्ष 1982 में इस क्षेत्र को राष्ट्रीय उद्यान घोषित भी कर दिया गया था। और यह राष्ट्रीय उद्यान 375 पक्षी प्रजातियों और विभिन्न अन्य प्रकार के जीवों का निवास स्थल भी है। यह पलेरेटिक के प्रवासी जलपक्षी गंभीर रूप से लुप्तप्राय साइबेरियन क्रेन के साथ साथ विश्व स्तर पर संकटग्रस्त गेटर, ग्रेटर स्पॉटेड ईगल और इंपीरियल ईगल के लिए शीतकालीन आश्रय प्रदान करने का कार्य भी करता है। यह गैर प्रवासी प्रजनन पक्षियों का हर वर्ष बड़ी संख्या में स्वागत भी करता है, ठीक है। तो ये आपका कहाँ का हो गया? राजस्थान, ठीक है। आगे है आपका मानस वन्यजीव अभ्यारण्य, इसे आपका 1985 में से भी शामिल किया गया था और ये आपका असम में देखने को मिलेगा, ठीक है। मानस वन्यजीव अभ्यारण्य असम में एक स्थित जैव विविधता हॉटस्पॉट है। यह मानस टाइगर रिजर्व का हिस्सा है और मानस नदी के साथ फैला हुआ है। फॉरेस्ट हिल, जलोढ़ घास के मैदान और इस स्थल की सुंदरता और शांत वातावरण का के कारण उष्णकटिबंधीय सदाबहार वनों की एक श्रृंखला भी है। और यह कई कई प्रकार की लुप्तप्राय प्रजातियों जैसे बाघ हो गया, एक सींग वाले वाला राइन राइनो हो गया, स्वीप डियर, दलदली हिरन, पिग्मी हॉक और बंगाल फ्लोरिकन को रहने के लिए वातावरण भी देता है, काफ़ी प्रदान करता है एक तरह से। फिर आपका नंदा देवी और फूलों की घाटी राष्ट्रीय उद्यान, इन इनको आपका 1988 और 2005 में शामिल किया गया था। 1988 और 2005 में, ठीक है। ये दोनों सुंदर राष्ट्रीय उद्यान उत्तराखंड राज्य में आपको असाधारण रूप से उच्च ऊंचाई वाले पश्चिमी हिमालय क्षेत्र में देखने को मिलेगा। कहाँ? उत्तराखंड में। आप जानते होंगे कि उत्तर प्रदेश से अलग करके एक नया राज्य उत्तराखंड बनाया गया था। नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान उबड़ खाबड़ और ऊंचे ऊंचे जंगलों से युक्त है, जिसमें भारत का दूसरा सबसे ऊंचा पर्वत शिखर नंदा देवी विद्यमान है। इसके विपरीत आप देखेंगे फूलों की घाटी में अल्पाइन फूलों के प्रकार देखने को भी आपको मिलेंगे। आप लोग उत्तराखंड भी जाते रहते होंगे।
इन पार्कों में कई प्रकार के फूलों और जीवों की प्रजातियां निवास करती हैं। साथ ही विश्व स्तर पर संकटग्रस्त प्रजातियों की एक महत्वपूर्ण आबादी भी शामिल है और snow leopard, Himalayan musk deer आदि यहाँ देखने को मिलेंगे। फिर आपका सुंदरबन नेशनल पार्क, इसे आपका उन्नीस सौ सतासी में शामिल किया गया था। कब? उन्नीस सौ सतासी में। ये आपका देखने को मिलेगा पश्चिम बंगाल में, ठीक है। और सुंदरबन नेशनल पार्क पश्चिम बंगाल काफ़ी चर्चित भी रहता है, आप लोग सुनते भी रहते होंगे। इसके बारे में क्या पॉइंट आपको याद रखने लायक होना चाहिए? याद रखिए ये पश्चिम बंगाल में है। सुंदरबन का नाम यहाँ पाए जाने वाले सुंदरी नाम के वृक्ष की वजह से पड़ा है, ठीक है। यहाँ काफ़ी बड़ी मात्रा में आपको मैंगो वन भी देखने को मिलेगा और यह पार्क विशेष रूप से बंगाल टाइगर के लिए काफ़ी आरक्षित स्थल भी है। और इसे आप लोगों को बता ही चुका हूँ कि उन्नीस सौ सतासी में विश्व धरोहर स्थल के, के रूप में घोषित किया गया था, ठीक है। अब बात करते हैं पश्चिमी घाट के बारे में, ठीक है। तो ये पश्चिमी घाट को सन दो हज़ार बारह में शामिल किया गया था। कब? सन दो हज़ार बारह में। और आप सभी लोग जानते हैं पश्चिमी घाट इस क्षेत्र को कहते हैं, ठीक है। इसमें आपका गुजरात हो गया, महाराष्ट्र हो गया, ठीक है, कर्नाटक, तमिलनाडु, केरल, यहाँ तक आपका फैला हुआ है। इसी के बारे में बात कर रहा हूँ। तो सन दो हज़ार बारह में इसे शामिल किया गया था। पश्चिमी घाट भारत के पश्चिमी तट के समानांतर एक पर्वत श्रृंखला है जिसका विस्तार केरल, महाराष्ट्र, गोवा, गुजरात, तमिलनाडु और कर्नाटक राज्यों में फैला हुआ है। यह सोलह सौ किलोमीटर लंबी है जो एक विशाल क्षेत्र को कवर करती है और तथा पालघाट के दर्रे के पास तीस किलोमीटर के क्षेत्र में ग्यारह डिग्री उत्तर में केवल एक बार विखंडित है। पश्चिमी घाट भारतीय मानसून मौसम के पैटर्न को भी प्रभावित करता है क्योंकि यह उन बारिशों बारिश की बूंदों वाली मानसूनी हवाओं के लिए अवरोधक का कार्य करता है जो दक्षिण पश्चिम से आती हैं। और पश्चिमी घाट उष्णकटिबंधीय सदाबहार वनों के साथ साथ विश्व स्तर पर तीन सौ पच्चीस कितना तीन सौ पच्चीस संकटग्रस्त प्रजातियों का निवास स्थल भी है, इसलिए भी महत्वपूर्ण हो जाता है। आप सभी लोग जानते हैं कि भारत में एक मिश्रित स्थल भी है, कौन सा है? कंचनजंगा राष्ट्रीय उद्यान। इसे सन दो हज़ार सोलह में शामिल किया गया था। कब? सन दो हज़ार सोलह में शामिल किया गया था। और सिक्किम में स्थित इस राष्ट्रीय उद्यान में विश्व की तीसरी सबसे ऊंची चोटी माउंट खांगचेन चेंग जोगा विद्यमान है। और पार्क में बर्फ से ढकी पहाड़ियां और विभिन्न झीलें और ग्लेशियर भी आपके शामिल हैं, जिसमें छब्बीस किलोमीटर लंबी जेमू ग्लेशियर भी आपकी देखने को मिलेगी जो माउंट खांगचेंग जोंगा के आधार पर स्थित है। यह सिक्किम राज्य के लगभग पच्चीस प्रतिशत हिस्से को कवर भी करती है और विभिन्न स्थानिक और संकटग्रस्त पौधों और पशु प्रजातियों के लिए रहने योग्य वातावरण भी सुनिश्चित करता है। तो याद रखना चाहिए आपको, ये कहाँ है? सिक्किम में।
तो अभी तक आपके जितने भी विश्व विरासत स्थलों में जो भी आपके शामिल हैं भारत के स्थल, उन सब के बारे में एक सामान्य जानकारी है। याद रखिए, इनसे आपके जो भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उसमें क्वेश्चंस आते रहते हैं। तो इसीलिए कह रहा हूँ कि एक बार आप लोग पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देख लीजिए, आप लोगों को मालूम भी चल जाएगा कि कितना महत्वपूर्ण टॉपिक है आपके, ठीक है।